इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है त्रिज्या 21 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के एक त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जिसका कोण 60 डिग्री है, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपके 2024 के एग्जाम में एक नंबर में आ भी चुका है, तो आप इस क्वेश्चन को ध्यान से समझना। हमें इस क्वेश्चन में वृत्त के एक त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और उसकी हमें त्रिज्या दे रखी है और कोण दे रखा है। तो इसके लिए आपको त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल पता होना चाहिए। अगर आपको ये फॉर्मूला पता होगा तो आप इस तरीके के किसी भी क्वेश्चन को बहुत आराम से कर देंगे, ठीक है। अगर आपको फॉर्मूला पता है तो बहुत बढ़िया बात है, अगर आपको फॉर्मूला नहीं पता तो वो मैं आपको आगे बता दूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो अपलोड करूं तो उनकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। अब आगे देखते हैं कि इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन को मैं आपको चित्र बनाकर समझा देता हूं और चित्र आपके सामने आ भी चुका होगा। यहाँ पर हमारे पास एक त्रिज्याखंड दे रखा है जिसकी हमारे पास त्रिज्या दे रखी है 21 सेंटीमीटर और यहाँ पर हमें 60 अंश का कोण दे रखा है। तो जो हमारे पास ये शेडेड भाग है जहाँ पर लाइनें खिंची हुई हैं, इस भाग का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो ये जो हमारे पास डायग्राम बना हुआ है इसे बोलते हैं हम त्रिज्याखंड, ठीक है। तो इसका हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो पहले जो हमें क्वेश्चन में दे रखा है हम उसको नोट कर लेते हैं। तो वो आपको यहाँ पर भी लिखा हुआ दिख रहा होगा। हमें क्वेश्चन में दे रखा है त्रिज्या बराबर दे रखी है हमें इक्कीस सेंटीमीटर और हमें कोण दे रखा है यहाँ पर साठ डिग्री और हमें यहाँ पर निकालना है त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। अब मैं आपको आगे इसका फॉर्मूला बता देता हूँ कि क्या होता है वो। तो फॉर्मूला आपको सामने लिखा हुआ दिख ही रहा होगा कि त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल बराबर होता है थीटा अपॉन तीन सौ साठ into pi r square. Pi की वैल्यू में क्वेश्चन में दे रखी है बाईस बटे सात, ठीक है। और ये हमारा त्रिज्याखंड का फॉर्मूला होता है। अब इन सब की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दे रखी है, यहाँ पर हम इन वैल्यूज को लगाकर हम यहाँ पर त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। हम यहाँ पर थीटा की वैल्यू रख देंगे साठ डिग्री अपॉन में हमारा फॉर्मूले में है ही तीन सौ साठ डिग्री इंटू पाई की वैल्यू रख देंगे हम यहाँ पर बाईस बटे सात और आर हमें त्रिज्या दे रखी है इक्कीस सेंटीमीटर, तो इक्कीस का होल स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर दे रखा है हमें आर स्क्वायर। अब हम इसको सही कर कर लिख लेंगे तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा साठ अपॉन तीन सौ साठ इंटू बाईस बटे सात। यहाँ पर तो हमारे पास इक्कीस का स्क्वायर, इसको हम लिख लेंगे इक्कीस इंटू इक्कीस करके, ठीक है। और अब हम यहाँ से कैलकुलेशन कर कर आंसर निकाल लेंगे। कैलकुलेशन आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं। अब देखते हैं इसमें आगे।
अब यहाँ तक हमारा हो चुका था, अब इसमें आगे कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। जीरो से जीरो हम यहाँ पर काट देंगे, छः से एक कट जाएगा हमारा छः बार, छः छंग हो जाएगा हमारा छत्तीस। अब हम यहाँ पर सात से काट देंगे इक्कीस को तीन बार, सात या इक्कीस हो जाएगा हमारा। अब जो बचेगा हम उसको पहले लिख लेंगे। यहाँ पर आ जाएगा हमारा एक बटे छः इंटू बचेगा यहाँ पर हमारे पास बाईस इंटू तीन बचेगा इंटू इक्कीस बचेगा। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, तीन से हम छः को काट देंगे दो बार, यहाँ पर आ जाएगा तीन दूनी छः, और दो से हम बाईस को काट देंगे यहाँ पर ग्यारह बार, तो यहाँ पर हमारा बचेगा ग्यारह और इंटू में आ जाएगा हमारे पास इक्कीस। अब इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारे पास त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। अब इनके आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारे पास आ जाएगा 231। और क्वेश्चन में जो हमें त्रिज्या दे रखी थी वो थी हमारी सेंटीमीटर में, तो यहाँ पर हम लिख देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर। तो जब हम क्वेश्चन में क्षेत्रफल निकालते हैं तो वहां पर जो भी हमारा आंसर आता है, और चाहे हमें मीटर दे रखा हो या सेंटीमीटर दे रखा हो, कुछ भी दे रखा हो, तो वहां पर हमारा आ जाता है स्क्वायर। जैसे यहाँ पर हमें सेंटीमीटर दे रखा था और यहाँ पर हमने क्षेत्रफल निकाला तो इसका आंसर कितना आ जाएगा 231 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो यही हमारा उस त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल हो जाएगा जो मैंने आपको चित्र बनाकर भी समझा दिया था। तो बहुत इजी क्वेश्चन था, बस आपको फॉर्मूले पता होने चाहिए। हमने कुछ नहीं करा, हमें फॉर्मूला पता था, हमने उसमें खाली वैल्यू को पुट करा है और कैलकुलेशन कर कर हमने आंसर को निकाल लिया है। ठीक है, इसलिए कहता हूं कि फॉर्मूले मेन होते हैं। जब आप उस चैप्टर के क्वेश्चन को करें तो उससे पहले उस चैप्टर के आप सारे फॉर्मूलों को ध्यान से पढ़ लें। ठीक है, तो एग्जाम में इस चैप्टर से इसी तरह के क्वेश्चन आते रहते हैं, तो आप इन क्वेश्चंस को जरूर तैयार करके जाना। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस देखना चाहते हो तो मैंने इनकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पर आपको सभी तरीके के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ठीक है, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना और उस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।